हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों सेप्टिक टैंक सेप्टिक टैंक हमारे घर की कंस्ट्रक्शन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है, जिसका रोल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसलिए सेप्टिक टैंक बनवाने से पहले आपको सेप्टिक टैंक की कंस्ट्रक्शन के बारे में भी प्रॉपर नॉलेज जरूर होनी चाहिए, क्योंकि नॉलेज की कमी के कारण आप सेप्टिक टैंक बनवाते तो जरूर हैं, पर सेप्टिक टैंक बनवाते हुए बहुत सी ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिसका खामियाजा आप जिंदगी भर भुगतते हैं। जैसे सेप्टिक टैंक का जल्दी भर जाना, बार बार लाइन चोक होना, सेप्टिक टैंक लीकेज होना और सेप्टिक टैंक का बहुत ज्यादा बदबू मारना। तो इसीलिए सेप्टिक टैंक बनवाने से पहले इसके कंस्ट्रक्शन मेथड के बारे में जरूर जान लें। तो आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो में मैं आपको सेप्टिक टैंक को लेकर 25 ऐसी इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा, या आप इंपॉर्टेंट टिप्स भी कह सकते हैं, जिनमें से अगर आप एक भी चीज भूल जाते हैं तो हमेशा परेशान रहोगे। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा ताकि सेप्टिक टैंक से रिलेटेड कोई भी समस्या का सामना आपको न करना पड़े। और अगर जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। नंबर वन, सबसे पहले हम बात करते हैं सेप्टिक टैंक की डायमेंशन की, कि हमें सेप्टिक टैंक का साइज कम से कम कितना रखना चाहिए, क्योंकि ज्यादातर लोग अंदाजे से सेप्टिक टैंक का साइज रख देते हैं जो या तो बहुत ज्यादा छोटा हो जाता है और बार बार भर जाता है, या फिर बहुत ज्यादा बड़ा जिसमें जगह और पैसा दोनों ज्यादा लगते हैं। तो वैसे तो as per I S code two four seven zero one nine six three part one number of person के हिसाब से टैंक कैपेसिटी कंसीडर की गई है और 25 से 30 मेंबर तक के लिए सेप्टिक टैंक का साइज और कैपेसिटी बताई गई है, आप देख सकते हैं। पर जो अगर आप ड्राइंग बनवाओगे तो आपको सेप्टिक टैंक का साइज दिया गया होता है, पर जिनके पास ड्राइंग नहीं है उन्हें क्या साइज रखना चाहिए। तो मैं आपको बता देता हूं कि आपके सेप्टिक टैंक की मिनिमम विड्थ मींस चौड़ाई ढाई फीट यानी कि साढ़े सात सौ एम एम से कम नहीं होनी चाहिए। और हमेशा ध्यान रखना कि सेप्टिक टैंक की लेंथ हमेशा इसकी चौड़ाई की तीन से चार गुना ज्यादा होती है। यानी कि मान लो अब सेप्टिक टैंक की मिनिमम विड्थ भी लेकर चलते हैं ढाई फीट, तो इसकी लेंथ कम से कम तीन गुना यानी कि साढ़े सात फीट से कम नहीं होनी चाहिए। और सेप्टिक टैंक की डेप्थ कभी भी एक मीटर से कम नहीं रखनी है। ये सेप्टिक टैंक के साइज का मिनिमम क्राइटेरिया है only for residential house. Commercial purpose के लिए यह क्राइटेरिया कंसीडर नहीं किया जाता। जो चार से छह फैमिली मेंबर के लिए यह साइज सूटेबल रहता है। तो ध्यान रहे, मिनिमम विड्थ ढाई फीट, लेंथ साढ़े सात फीट और डेप्थ एक मीटर से कम न हो। Second, septic tank brick wall thickness. दूसरा, आप हमेशा ध्यान रखें कि अगर आप ब्रिक वर्क का सेप्टिक टैंक बना रहे हैं तो आपको सेप्टिक टैंक की आउटर वॉल हमेशा नौ इंच की रखनी है और पार्टीशन वॉल चार या साढ़े चार इंच की। और अगर आरसीसी का सेप्टिक टैंक बना रहे हैं फिर आपको सभी वॉल्स की थिकनेस छह इंच से कम नहीं रखनी है, तो इस बात का भी आप ध्यान रखें।
थर्ड, आपको हमेशा सेप्टिक टैंक में मिनिमम तीन पार्टीशन चैम्बर जरूर बनाने हैं, पर जिनके पास जगह कम होती है और खासकर शहरों में ज्यादातर देखा गया है लोग दो पार्टीशन वाला चैम्बर ही बनाते हैं, जो बिल्कुल गलत है और ये सेप्टिक टैंक ज्यादातर फेल हो जाते हैं। इसीलिए सेप्टिक टैंक में कम से कम तीन चैम्बर जरूर रखें और हर चैम्बर के लिए अलग अलग मेन होल जरूर छोड़ें, जिनका मिनिमम डायामीटर भी दो फीट से कम नहीं होना चाहिए, ताकि एक आदमी इसमें आराम से एंटर हो सके। क्योंकि हर एक से दो साल में सेप्टिक टैंक को क्लीन करना पड़ता है, जो मेन होल के द्वारा ही क्लीन किया जाता है। तो इस बात का भी आप विशेष ध्यान रखें। नंबर फोर, ब्रिक क्वालिटी। आपको सेप्टिक टैंक के लिए हमेशा फर्स्ट कैटेगरी की यानी कि फर्स्ट क्लास ब्रिक्स ही यूज करनी है और लेइंग से पहले इन्हें अच्छी तरह से पानी में भिगा ले ताकि ये पानी ना सोखे। नंबर फाइव, मोर्टार रेशो। आपका जो सेप्टिक टैंक की कंस्ट्रक्शन के लिए मोर्टार रेशो रहेगा वह एक तीन या एक चार का ही रखना है। आउटर वॉल के लिए भले ही आप एक चार का मोर्टार रेशो रखें, पर पार्टीशन वॉल के लिए एक तीन से ज्यादा का मोर्टार रेशो यूज नहीं करना है, तो इस बात का भी आप जरूर ध्यान रखें। नंबर सिक्स, प्लास्टरिंग। छठी इंपॉर्टेंट बात आपको यह ध्यान रखनी है कि आपको सेप्टिक टैंक में कभी भी सिंपल प्लास्टर नहीं करवाना है। घुटाई वाला प्लास्टर करवाएं जिस पर बाद में प्लास्टर करने के बाद सीमेंट का घोल चढ़ाया जाता है। यह लीकेज के चांसेस को कम कर देता है, नहीं तो सिंपल प्लास्टर में लीकेज होने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं। और कोशिश करें कि आपकी चारों दीवारों का प्लास्टर एक ही दिन में कंप्लीट हो जाए, उसके बाद इस पर गाढ़े सीमेंट का घोल मारे पॉलिशिंग के लिए। आप चाहे तो इसमें वाटर प्रूफिंग केमिकल भी मिला सकते हैं। अब आपका जो प्लास्टर के लिए मोर्टार रेशो रखना है वह एक चार या एक पांच का ही रखना है और प्लास्टर की थिकनेस अंदर और बाहर दोनों जगह 18 से 20 एमएम रखनी है, इससे कम न रखें। दूसरा, प्लास्टर करने से पहले ईंटों की दीवारों पर भी आपको सीमेंट का घोल मार लेना है। इसके दो फायदे हैं, एक तो इस पर प्लास्टर की पकड़ मजबूत होती है और दूसरा ये एक वाटरप्रूफ परत का भी काम करता है। तो इस बात का भी आप विशेष ध्यान रखें प्लास्टर करवाते हुए। नंबर सेवन, अगर जगह की कमी है तो आप हमेशा सेप्टिक टैंक या तो पोर्च या स्टेयरकेस यानी कि सीढ़ियों के नीचे बनवाएं और नहीं तो बाहर पार्किंग में, पर कभी भी आपको सेप्टिक टैंक किसी भी कमरे या किचन के नीचे नहीं बनवाना है। इस बात का आप विशेष ध्यान रखें, नहीं तो इसे जब एक या दो साल बाद क्लीन करना पड़ेगा तो आपको बहुत प्रॉब्लम होगी, आपको अपनी फ्लोरिंग की टाइल वगैरह तोड़नी पड़ेगी इसे क्लीन करने के लिए। बाकी इस पर हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। Number eight, free board distance. आप जो ये खाली जगह देख रहे हो, सेप्टिक टैंक, स्लैब बॉटम और पानी के टॉप लेवल के बीच वाली इस खाली जगह को, इस खाली जगह को फ्री बोर्ड कहा जाता है। तो इसमें आपको ध्यान ये रखना है कि ये फ्री बोर्ड का डिस्टेंस आपका कभी भी एक फीट से कम नहीं होना चाहिए। मींस आपका जो इनलेट आउटलेट पाइप है वह टॉप स्लैब से मिनिमम एक इंच डाउन होना चाहिए। तो इस बात का भी आपको खास ध्यान रखना है। नंबर नाइन, अब हम बात करते हैं इनलेट आउटलेट और एयर पाइप के बारे में।
पहली बात तो आपके इनलेट और आउटलेट पाइप का डाया चार इंच यानी कि हंड्रेड एम एम और आपके वेंटिलेटिंग एयर पाइप का डाया दो इंच यानी कि पचास एम एम से कम नहीं होना चाहिए। और दूसरी बात, जो आपका सेप्टिक टैंक में एयर पाइप होता है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जो सेप्टिक टैंक में जरूर लगाना चाहिए। बहुत से लोग इसे नहीं देते हैं या कुछ लोग इसे इनलेट पाइप में ही कनेक्ट कर देते हैं, जिसका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि इनलेट पाइप में तो हमेशा पानी भरा रहता है, तो फिर इसमें से एयर बाहर कैसे जाएगी। तो इस तरह से कनेक्शन नहीं करना है, यह बिल्कुल गलत है। मीन्स आपका एयर पाइप हमेशा पानी के ऊपर ही होना चाहिए फ्री बोर्ड में, ताकि फ्री बोर्ड में जो एयर बने वह इससे आसानी से बाहर जा सके और आपके सेप्टिक टैंक से स्मेल ना आए। तीसरी बात आपको यह ध्यान रखनी है कि आपके इनलेट पाइप का लेवल आउटलेट पाइप लेवल से ऊपर होना चाहिए। मीन्स जहां से वेस्ट मटेरियल आ रहा है वो पाइप ऊंचा रहना चाहिए और जहां से वेस्ट मटेरियल बाहर निकल रहा है वो नीचे। इन दोनों पाइप में मिनिमम छह इंच का डिफरेंस होना चाहिए, यानी कि इनलेट पाइप आउटलेट पाइप से छह इंच ऊपर होना चाहिए। तो ये भी आप ध्यान रखें। और चौथा, आपका जो एयर पाइप और इनलेट पाइप है इन दोनों का लेवल भी सेम होना चाहिए। तो इनलेट, आउटलेट और एयर पाइप लगवाते हुए मेनली इन चार बातों का जरूर ध्यान रखना है। नंबर टेन, हमेशा ध्यान रखें कि आपको सेप्टिक टैंक कभी भी बिल्डिंग या घर की किसी दीवार के साथ सटाकर नहीं बनाना है, नहीं तो कुछ समय बाद आपके घर की दीवारों पर सीलन आने लगेगी जो धीरे-धीरे पूरे घर में फैल जाएगी और आपके घर में स्मेल भी आएगी। तो इस बात का भी आप ध्यान रखें और सेप्टिक टैंक और घर की दीवार के बीच एक स्पेसिफाइड डिस्टेंस मेंटेन करके चलें। Number eleven, septic tank base slope. हमेशा सेप्टिक टैंक के बेस स्लोप का ध्यान रखें जो वन इन थर्टी के हिसाब से दिया जाता है, यानी कि एक मीटर में तीस एम एम स्लोप। ये आपको सेप्टिक टैंक के बेस में जरूर मेंटेन रखना है। दूसरा, मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बता देता हूं जिससे आपके सेप्टिक टैंक की उम्र पंद्रह से बीस परसेंट बढ़ जाएगी। आपको करना क्या है कि जब आप सेप्टिक टैंक के नीचे बेस में स्लोप दोगे तो जिस तरफ आपका इनलेट पाइप है उस तरफ थोड़ा गहरा कर दो, इससे आपका वेस्ट मटेरियल यहां जमा होने लगेगा और आपके सेप्टिक टैंक की लाइफ पंद्रह से बीस परसेंट बढ़ जाएगी। ये आपको किसी बुक में नहीं मिलेगा, ये एक प्रैक्टिकल ट्रिक है, तो मैं रिकमेंड करूंगा आप ऐसा ही करें। नंबर ट्वेल्व, अक्सर लोगों के मन में एक कंफ्यूजन और रहती है कि हम सेप्टिक टैंक कौन सा बनवाएं, ब्रिक वर्क का या आरसीसी का, कौन सा मजबूत रहेगा। तो ऑब्वियसली आरसीसी का सेप्टिक टैंक ही मजबूत रहता है, पर यह कॉस्टली भी पड़ता है। बेसिकली आज के टाइम में चार तरह के सेप्टिक टैंक यूज किए जा रहे हैं, ब्रिक का, आरसीसी का, प्लास्टिक का और रेडीमेड। तो वैसे तो ये सभी अपनी अपनी जगह ठीक है, पर इन चारों को यूज करने की कुछ लिमिटेशंस हैं। जैसे कि अगर आपकी जमीन में पांच से छह फीट पर ही पानी है तो फिर आप सिर्फ आरसीसी का ही सेप्टिक टैंक यूज कर सकते हैं। अगर पानी दस फीट से नीचे है तो आप ब्रिक का सेप्टिक टैंक यूज कर सकते हैं। तीसरा, प्लास्टिक का सेप्टिक टैंक सिर्फ टेम्परेरी पर्पज के लिए यूज किया जाता है, जो सस्ता तो होता है पर ज्यादा मजबूत नहीं होता, लाइट वेट होता है और ये सेप्टिक टैंक घरों के लिए रिकमेंडेड नहीं है। और चौथा है रेडीमेड सेप्टिक टैंक। ये ऑलमोस्ट आरसीसी का ही बना होता है, जो मजबूत भी होता है और सस्ता भी, जिसकी इंस्टॉलेशन भी काफी आसान होती है, इसमें लेबर भी कम लगती है। बस आपको गड्ढा खोदना है और इसमें ये रेडीमेड सेप्टिक टैंक इंस्टॉल कर देना है। तो अगर आपका बजट कम है तो आप रेडीमेड सेप्टिक टैंक के साथ जा सकते हैं, नहीं तो ब्रिक वर्क या आरसीसी सेप्टिक टैंक ही बनवाएं। ये तीनों ही सेप्टिक टैंक बेस्ट हैं।
नंबर थर्टीन, लोगों के मन में एक और कंफ्यूजन होती है कि क्या वे सेप्टिक टैंक के ऊपर डायरेक्ट टॉयलेट या बाथरूम बना सकते हैं जगह के कमी के कारण। तो देखिए, आप सेप्टिक टैंक के ऊपर बाथरूम या टॉयलेट बनवा लो, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है, बल्कि इससे आपकी जगह ही बचेगी। लेकिन सेप्टिक टैंक पर टॉयलेट बाथरूम बनवाते हुए बस आपको मेनली दो चीजों का ध्यान रखना है। पहला तो कभी भी पूरे सेप्टिक टैंक के ऊपर टॉयलेट या बाथरूम नहीं बनाना है, मेन होल का पार्ट जरूर छोड़ना है ताकि भविष्य में इसे क्लीन करने में परेशानी ना आए। और दूसरा यह ध्यान रखना है कि कभी भी आपको सेप्टिक टैंक में डायरेक्ट टॉयलेट बाथरूम के कनेक्शन नहीं करने हैं। कभी आप सोचो कि टॉयलेट बाथरूम सेप्टिक टैंक के ऊपर तो बना ही रहे हैं, फिर डायरेक्ट ही कनेक्ट क्यों ना कर लें, क्योंकि ऐसा करने से आपके टॉयलेट बाथरूम में हमेशा बदबू बनी रहेगी और वह जिंदगी भर नहीं जाएगी। तो इन दो बातों का विशेष ध्यान रखकर ही सेप्टिक टैंक पर टॉयलेट बाथरूम बनवाएं। नंबर फोर्टीन, आपको यह ध्यान रखना है कि सेप्टिक टैंक की पार्टीशन वॉल में पहले चैम्बर की दीवार में जिस चैम्बर में इनलेट कनेक्शन हो उस चैम्बर वॉल में होल या कट नीचे छोड़े जाते हैं, नीचे से छह इंच छोड़कर ऊपर की तरफ, या बीच में होल दे सकते हैं चार इंच के पाइप वगैरह लगाकर, पर कभी भी पहले चैम्बर में कट या होल दीवार के टॉप पर नहीं रखने हैं, नहीं तो यह काम नहीं करेगा। और दूसरा, आउटलेट वाले चैम्बर में कट ऊपर छोड़ा जाता है ताकि वेस्ट आसानी से एक चैम्बर से दूसरे चैम्बर तक पहुंच पाए। तो यह भी आप ध्यान रखना, इन ओपनिंग्स में ज्यादातर गलती हो जाती है, ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर हो जाता है, जिससे बाद में बहुत परेशानी होती है। और एक बात और कि इसे आप बाद में ठीक नहीं कर सकते, तो इस बात का आप खास ध्यान रखकर चले। Number fifteen, septic tank excavation. Septic tank के लिए खुदाई करवाते हुए आपको एक चीज ध्यान देनी है कि अगर तो आप जेसीबी से खुदाई करवा रहे हैं फिर आप एक फीट ज्यादा ही खुदवा कर चलें तीनों साइड से, क्योंकि जेसीबी प्रॉपर खुदाई नहीं करके देती। पर अगर आप मैनुअली खुदाई करवा रहे हैं फिर आप एक्सकवेशन एकदम फिक्स ही करवाएं, ज्यादा ना करवाएं। तो सेप्टिक टैंक की खुदाई करवाते हुए इस बात का भी आप ध्यान रखें। नंबर सिक्सटीन, सेप्टिक टैंक में पीसीसी करने से पहले सोलिंग जरूर डालें, यानी कि ईंट और रोड़े कूटने के बाद ही उस पर अच्छे से पीसीसी करें, या फिर आप नीचे बेस में एक से डेढ़ इंच तक बालू डाल सकते हैं। फिर इस पर आपको चार इंच की पीसीसी करनी है, पीसीसी चार इंच से कम नहीं रखनी है, इस बात का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। नंबर सेवनटीन, कई बार ऐसा होता है कि हमारे सेप्टिक टैंक की खुदाई करते हुए हमारे फाउंडेशन या कॉलम का बेस हमारे सेप्टिक टैंक के नीचे या साथ में आ जाता है। तो अगर ऐसा हो तो आप कभी भी इस बेस पर डायरेक्ट सेप्टिक टैंक ना बनाएं और ध्यान रखें कि आपके फुटिंग का बेस सेप्टिक टैंक के बेस से कम से कम तीन फीट नीचे या साइड में होना चाहिए, नहीं तो सेप्टिक टैंक की सीलन आपके कॉलम फुटिंग को खत्म कर देगी और ये कमजोर हो जाएंगे। इसीलिए अगर आपको जगह की कमी के कारण सेप्टिक टैंक घर के अंदर ही देना है तो प्लानिंग के समय ही अपने इंजीनियर को बता दें और अपने सेप्टिक टैंक की लोकेशन पर फुटिंग और कॉलम को गहरा करने के लिए बोल दें। तो इस बात का आपको खास तौर पर ध्यान रखना है, नहीं तो बाद में प्रॉब्लम होगी। नंबर एटीन, सेप्टिक टैंक में जहां भी आपकी बफेट वॉल यानी कि पार्टीशन वॉल आनी है तो आप एक चीज का और ध्यान रखेंगे कि अपनी आउटर वॉल बनाते हुए आप पार्टीशन वॉल वाली जगह पर आउटर वॉल में होल छोड़ देंगे, मीन्स रद्दे निकाल के छोड़ देंगे, ताकि बाद में साढ़े चार इंच की पार्टीशन वॉल की आपकी नौ इंच वॉल में टूथिंग हो सके और ये अच्छे से जोड़ बनाकर मजबूत हो जाए। इसका रद्दा इसमें जाकर, पार्टीशन वॉल का रद्दा नौ इंच वॉल में जाकर। तो अगर आप ये काम करते हैं तो आपकी पार्टीशन वॉल में मजबूती बनेगी। नेक्स्ट आपको यह ध्यान रखना है कि जब भी आप सेप्टिक टैंक के आउटर वॉल की चिनाई करेंगे तो आपको बाहर से दीवार के साथ मिट्टी साथ साथ भरते चलना है, एक बार में एक साथ मिट्टी फिलिंग नहीं करें और पानी भी छोड़ते चलें ताकि आपकी मिट्टी प्रॉपर बैठती हुई चले, नहीं तो एक साथ भरने से इनके बीच में गैप रह सकता है जिससे बाद में आपकी फ्लोरिंग भी बैठ सकती है। तो इस बात का भी आपको खास ध्यान रखना है। नंबर ट्वेंटी, बहुत इंपॉर्टेंट बात, आपको यह ध्यान रखना है कि अपने सेप्टिक टैंक के चारों कॉर्नर को वाटर प्रूफिंग मटेरियल से अच्छे से फिल करवा लेना है। अगर वाटर प्रूफिंग केमिकल नहीं है तो खाली सीमेंट का ही अच्छे से पेस्ट लगा दो और चारों कॉर्नर को कम से कम तीन इंच टेपर कर दो ताकि कॉर्नर में पानी ना घुसे, क्योंकि कोने से ही लीकेज इसके ज्यादा चांस रहते हैं। और अगर एक बार आपका सेप्टिक टैंक लीक हो जाए तो बहुत प्रॉब्लम होती है, जिसकी थोड़ी बहुत रिपेयरिंग तो की जा सकती है पर इसे हंड्रेड परसेंट ठीक करना पॉसिबल नहीं होता। तो इस बात का भी आपको खास ध्यान रखना है और सेप्टिक टैंक के कॉर्नर पर अच्छे से वाटर प्रूफिंग मटेरियल फिल करवाना है। नंबर ट्वेंटी वन, आप हमेशा ध्यान रखें, वैसे तो according to public health department of India आपके सेप्टिक टैंक और borewell के बीच मिनिमम डिस्टेंस 50 फीट होना चाहिए, पर आजकल जगह की कमी के कारण यह पॉसिबल नहीं हो पाता। तब क्या करना है, तो आप दो बातों का ध्यान रखें, या तो आपके सेप्टिक टैंक और borewell के बीच कम से कम 10 फीट डिस्टेंस हो, या फिर आप एक काम कर सकते हो कि मकान के एक कॉर्नर पर borewell लगवा दो और दूसरे अपोजिट कॉर्नर पर सेप्टिक टैंक दे दो। इससे भी आपका काफी डिस्टेंस मेंटेन हो जाएगा। पर यह आपको पहले से ही प्लानिंग करके रखना है, नहीं तो आपका पीने का पानी खराब होगा और स्मेल मारेगा। तो इस बात का भी आप विशेष तौर पर ध्यान रखें। Number twenty two, septic tank slab. आपको सेप्टिक टैंक की स्लैब थिकनेस कम से कम छह इंच रखनी है, इससे कम न रखें, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया सेप्टिक टैंक आपको बनाना है या तो सीढ़ियों के नीचे या पार्किंग एरिया में। तो ऐसे में यह तो श्योर है कि इस पर आपकी फोर व्हीलर या टू व्हीलर गाड़ी खड़ी रहेगी और इस पर लोड रहेगा, तो इसीलिए सेप्टिक टैंक की स्लैब थिकनेस आप छह इंच से कम न रखें, नहीं तो इन फ्यूचर ये प्रॉब्लम करेगा। और सेकंड, इसकी स्लैब में आपको जो कंक्रीट ग्रेड यूज करना है वह मिनिमम एम ट्वेंटी का कंक्रीट ग्रेड यूज करना है, यानी कि एक डेढ़ तीन का कंक्रीट रेशो। इससे कम ग्रेड का कंक्रीट आपको यूज नहीं करना है। और सरिया भी दस एम एम से कम डाया का यूज नहीं करना है छह inch centre to centre spacing में। तो इन सभी बातों का आप सेप्टिक टैंक स्लैब बनवाते हुए जरूर ध्यान रखें। नंबर 23, वाटर प्रूफिंग। आपको सेप्टिक टैंक की वाटर प्रूफिंग का विशेष तौर पर ध्यान रखना है। आपको सेप्टिक टैंक में लगभग हर जगह पीसीसी करते हुए, ब्रिक मोर्टार में, प्लास्टर मोर्टार में, सेप्टिक टैंक के चारों कॉर्नर में और सेप्टिक टैंक की स्लैब कंक्रीट में हर जगह वाटर प्रूफिंग केमिकल मिलाना है। आप कोई भी वाटर प्रूफिंग केमिकल इस कंक्रीट और मोर्टार में मिला सकते हैं, जैसे डॉक्टर फिक्सिट का 101 LWP भी बेस्ट वाटरप्रूफिंग केमिकल है। और अगर आप वाटरप्रूफिंग केमिकल नहीं यूज कर सकते तो कम से कम या तो वाटरप्रूफ सीमेंट यूज करें या फिर पूरी दीवार पर प्लास्टर से पहले भी और प्लास्टर के बाद भी सीमेंट स्लेरी का गाढ़ा घोल जरूर मार दें। यह भी एक वाटरप्रूफिंग की परत के जैसा ही काम करता है, पर वाटरप्रूफिंग जरूर करें, इसे बिल्कुल भी अवॉइड ना करें। Number 24, according to vastu best direction for septic tank. तो जो लोग वास्तु मानते हैं मैं उन्हें बता दूं कि आप मेनली तीन जगह पर ही सेप्टिक टैंक बनवा सकते हैं। Number 1, south south west में। यह सेप्टिक टैंक के लिए सबसे अच्छी जगह मानी जाती है क्योंकि यह डिस्पोजल का ही जोन होता है, साउथ और नैऋत्य कोण के बीच की जगह। दूसरा, आप वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में यानी कि पश्चिम और वायव्य कोण के बीच की जगह में भी सेप्टिक टैंक बनवा सकते हैं। और थर्ड, ईस्ट साउथ ईस्ट में भी आप सेप्टिक टैंक बनवा सकते हैं। इन तीनों जगह का वास्तु के हिसाब से कोई साइड इफेक्ट नहीं है। बाकी आपको कभी भी south west, north, north east, south east और साउथ वेस्ट इन कॉर्नर्स पर सेप्टिक टैंक भूलकर भी नहीं बनाना है। ये जगह सेप्टिक टैंक के लिए बिल्कुल गलत है। तो इन बातों का आप ध्यान रखकर ही अपने सेप्टिक टैंक की डायरेक्शन डिसाइड करें अगर आप वास्तु को मानते हो तो। और number 25, construction cost of septic tank, के सेप्टिक टैंक बनाने में खर्चा क्या आता है। तो फ्रेंड्स, 6 से 8 लोगों के लिए एक 9 फीट बाई 5 फीट का सेप्टिक टैंक इनफ होता है। तो इस साइज का अगर आप ब्रिक वर्क का सेप्टिक टैंक बनवाते हैं तो यह पड़ जाता है आपको लगभग चालीस हजार रुपए तक का। और इसी साइज का आरसीसी सेप्टिक टैंक आपको पड़ेगा लगभग 60,000 रुपए तक। इन दोनों की कॉस्टिंग की डिटेल वीडियो हमारे चैनल पर अवेलेबल है, आप चाहे तो इसे डिटेल में देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये 25 बातें अगर आप सेप्टिक टैंक बनवाते हुए ध्यान रख लेते हैं तो फिर आपको सेप्टिक टैंक को लेकर कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो इन 25 बातों का आप जरूर ध्यान रखें। आई होप कि यह जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी। इससे नेक्स्ट वीडियो में भी हम सेप्टिक टैंक के बारे में ही बात करेंगे, पर उसमें मैं इन सभी टॉपिक पर डिटेल में बात करूंगा जो आज इस वीडियो में मैंने नहीं की। तो आप इससे नेक्स्ट वीडियो को भी जरूर देख लेना। और अगर जानकारी पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कर दीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों के लिए पूरी डिटेल्स में जानकारी लाने के लिए बहुत मेहनत लगती है। सो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Okay friends, so see you in the next video lecture guys. Till then good bye and have a nice day.